हम ट्रकिंग के वर्ल्ड लीडर डैमलर से जुड़े हैं भारत बेंस ने भारती रोड कंडिशन्स का अध्यन किया और इस समझ के साथ पहले से मौजूद टेकनालोजी से बहतर टेकनालोजी के ट्रक्स बाजार में उतारें भारत बेंस के ट्रक बहतर माइलेज देते हैं इनका पुलिंग पावर और ग्रेडिबिलिटी जबरदस्त है फ्रंट्रेयर ट्रकिंग की डिलर्शिप फेसिलिटी जबलपुर, सतना, छिंदवाडा, सिंगरौली एवं छतरपुर में है टच पॉइंट की एक दूसरे से दूरी करीब 200 किलोमीटर है कश्मर को बहतर आफ्टर सेल सर्विस देने के लिए फ्रंट्रेयर ट्रकिंग का पूर्वी मद्दपरदेश में 20 जिलो में सर्विस नेटवर्क है इन सभी सर्विस सेंटर में पूर्ट है, ट्रेंड स्टाफ है डिजिटल टेकनोलोजी प्लाटफोर्म पर गाड़ी के स्पेर पार्ट्स की जानकारी उपलब्ध है ट्रक्स की बहतर सर्विस के लिए नवीनतम आटो रपैर टेकनोलोजी से लैस भारत बेंज के सभी सेविस सेंटर्स, स्पेशल टूल्स का उपयोग कर ट्रक्स को सुधारते हैं जल्द सुधार के लिए एक्स्प्रेस बेज हैं एडवांस डागनोस्टिक सिस्टम को ट्रक से जोडते ही सारी जानकारी लापटॉप के स्क्रीन पर दिखने लगती है इससे ट्रक की सुधार प्रक्रिया आसान और तेज हो जाती है इन सभी सेविस स्टेशन में रिपेर के लिए गाड़ी लेकर आने वाले ड्राइवर्स के आराम के लिए ड्राइवर रेस्ट रूम की व्यवस्था है यहां से ड्राइवर अपने ट्रक को रिपेर होता देख सकते हैं उनका भी सपोर्ड काफी अक्छा रहा है हमको पहला ट्रक खरीने के बाद मेरी गाड़ी हाइवा जो है वो बाइस दिन बाद एक्सिदेंट हुए उस एक्सिदेंट हाइवा को भारत बेंज के वर्क्शॉप ने अठारा दिन में वापस रगोट पर लाके खड़ा कर दिया यह एक्सिदेंट में लिए बहुत शांदार था और एक गाड़ी जिसमें लगबग 80% का नुकसान हूँ और वो 18 दिन और 20 दिन के अंदर वर्क्शॉप से बाहर आ जाए तो यह अपने आप में बहुत बड़ी उपलब दी और उसको देखती हूँ फिर जब मैंने उसको लगातार तीन साल लगब यूज किया तो यह समझ में आए कि वाक्काई में भारत बेंसे अच्छा कोई भी गाली मार्केट में तो नहीं है मेरे काल से मैं हमारी गाड़ी कभी भी आज तक पार्ट के लिए खड़ी रही हूँ यदि इनको अभी विल नहीं रहा तो विदिन आ टॉयल आवर्स विदिन आ टॉन्टी फॉर आवर्स उन्हें अरेंज करके तो पार्ट के उसका रही उनका सर्वेस सपोर्ट अच्छा है और जब भी हमारे को जवर्वत रही है तो उनने फुली सपोर्ट दिया है ब्रेकडाउन टाइम बहुत कम लिया है हमारे लिए तो उनने 24 आर 7 सर्वेस दी है मेरा तो अभी तक अनुग काफी अच्छा रहा है जहां तक सवाल हमारे यहां स्पेर्स बगरा को लेके और बाक नौ मॉबाइल सर्विस वैन है हर 200 किलो मीटर पर एक टच पॉइंट होने की वजह से मॉबाइल सर्विस वैन को रास्ते पर खड़े ट्रक तक पहुचने में अधिक्तम 4 घंटे का समय लगता है Advanced Diagnostic System से less हमारे टेक्नीशिन्स 24 घंटे के अंदर गाड़ी को ओन रोड करने में काम्याब हो जाते हैं चुकि हमारा रोड कंस्ट्रक्शन का काम है हमारी साइटे जो हमारा एचो है उससे करीब करीब 200-200 किलोमीटर दूर तक रहती हैं तो हमें यहां से मॉबाइल वैन कई दफा भेजी और वो काम करके आई हैं तो टोल फ्री नंबर पर कंपलेंट करने पर विदन टाइम वो सॉल हो गए मॉबाइल सर्विस ही हमारे यहां पर होती है क्योंकि यहां था हमारा जबलपूर पास पड़ता है हम सर्विस सेंटर में कॉल करते हैं उनको जितनी देर में हमारे राड़ी जहां अगर गाडी को साइट से हटाना पड़ता है तो कोई ब्रेकडाउन है तो फिर उसको टोचन करके लेके जाओ आपका ब्रेकडाउन टाइम बढ़ता है तो यही पूरा एक दिन दो दिन का प्रोसीजर ले लेता है भारतीय कस्टमर्स को क्रांतिकारी ट्रकिंग अनुभव देने के लिए कृत संकल्पित भारत बेंज अपने कस्टमर्स को व्यापार में अधिक उर्जा से प्रतिस परधा में आगे निकलने और लाभ पहुचाने हेतू प्रयासरत है भारत बेंज एक भरोसे मन ब्रांड है और हमारे संतुष्ट कस्टमर्स का परिवार बढ़ता जा रहा है अगर मैं इस साइट पर तारीब करूँ तो उनने आउट अफ दा वे जाके भी हमको सपोर्ट किया है साइटिस्फेक्शन बहुत अच्छा है तभी मैंने एक से सत्रा गाड़िया बनाई है और और औरों को भी सजेशन दूँगा कि आप ट्राइल करना हो तो मेरे आँ के देख लीजिए सौ परिशियत निश्चित रूप से लोगों से भी बोल सकते हैं कि आप भारत बेंच की गाड़ी जरूरी यूज करें क्योंकि जो चल रहा है मैलूडी खाओ खुच जान जाओ किसी के कहने से काम ना हो आप एक बार उसको यूज कर लोगे मेरा कहने का मतलब है कि भारत बे अपने करहाकों के लिए मुनाफ़ और भरूसे का सौधा है हमारे ट्रक्स के साथ आप अधिक कुशलता से और तसली के साथ बिलकुल टेंशन फ्री होके अपना वेपार कर सकते हैं